वेल्कम फ्रेंड्स आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल एड़ी हीलिंग हैंड्स उम्मीद है कि आपका डाइट प्लैन अच्छा जा रहा होगा चार दिन की कड़ी मेहनत के बाद बॉडी हल्की थकान महसूस करने लगती है इसलिए आज का दिन बॉडी को पावर देने का दिन है चलिए शुरू करते हैं डे फाइव डे फाइव है चीज जे इस दिन आपको ज्यादा तर चीज ही खाना है सबसे पहले है अर्ली मॉर्निंग सेशन तुभे पांच बजे एक किलास गुंगुने पानी में आधा चमच निम्बु का रस एक चमच शहद और पांच तुलसी के पत्ते डाल कर पीना है साढ़े पांच से छे बजे का समय एक्सरसाइज का समय है इस समय आपको तीन किलोमिटर तक वॉक करनी है या तीस मिनट तक आप अपने मन पसंद की कोई भी एक्सरसाइज कर सकते हैं सवा छे बजे रात में भी गोई हुई पांच बादाम गिरी और दो खरोण गिरी के साथ आपको एक कप फीकी चाय पीनी अगला सेशन है ब्रेकफास सेशन साढ़े आठ बजे आपको एक कप गरम दूद के साथ एक पनीर पराठा खाना है ध्यान रहे के दूद फीका होना चाहिए ग्यारा बजे आप एक ब्राउन ब्रेट चीज सेंड़िच खाना है बारा बजे आपको एक कप ग्रीन टी में आधा चमच निम्बू का रस डाल कर पीना है अगला सेशन है लंज सेशन देड़ बजे एक स्मॉल बोल चीज पुर्जी के साथ आपको एक चपाती खानी है ध्यान रहे के चपाती वही होल वीट आटे की बनी होन चाहिए चार बजे आपको एक बनाना खाना है पांच बजे आपको दो डेजस्टिव बिस्किट्स के साथ एक कप फीकी चाय पीनी है लास्ट सेशन है डिनर सेशन साथ बजे आपको एक मीडियम बोल ग्रीन सैलेड खाना है आठ बजे आपको एक ब्राउन ब्रेट चीज सेंड़िच खाना है लास्ट मीड शाड़े नौ बजे आपको एक कप ग्रीन टी पीनी है ध्यान रहे कि इसके बाद आपको कुछ भी खाना या पीना नहीं है आज का चीट फूर है सॉल्टेड लसी आप सारे दिन में मैक्सिमम दो ग्लास सॉल्टेड लसी पी सकेंगे